Sidhu Moosewala case में बड़ी खबर, Amritsar Police को मिली कामयाबी, दो मोस्ट वांटेड गैंगस्टर गिरफ्तार। पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला केस में पुलिस लगातार आरोपियों की धरपकड़ के लिए दिन रात लगी हुई है। अब पुलिस ने दो कुख्यात गैंगस्टर को पकड़ लिया है, जिनके नाम मनप्रीत सिंह उर्फ मनी रैया और मनदीप सिंह तूफान बताए जा रहे हैं। जिला Amritsar देहाती की पुलिस ने एक सीक्रेट ऑपरेशन के दौरान इन्हें गिरफ्तार किया है। दोनों गैंगस्टर पिछले लंबे समय से पुलिस को वांटेड चल रहे थे। इस केस में पुलिस बड़ी तेजी से आरोपियों को पकड़ने में लगी हुई है। आज सुबह 3 से 5 बजे के बीच किए गए इस ऑपरेशन को देहात पुलिस ने पूरी तरह से गुप्त रखा था। मनी रैया Amritsar के केडी अस्पताल में गैंगस्टर कंधोवालिया को गोली मारकर फरार हो गया था, जिसके बाद उसकी संलिप्तता सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में एक बार फिर सामने आई। वहीं कुख्यात गैंगस्टर मनदीप सिंह उर्फ तूफान को देहात पुलिस ने आज गांव खग के पास से गिरफ्तार किया है। फिलहाल देहात पुलिस ने दोनों गैंगस्टरों की गिरफ्तारी की पुष्टि की है, मगर आगे अभी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में मनी रैया भी शामिल है। सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के दिन मनी रैया भी घटनास्थल के आसपास छिपा बैठा था, जिसे कनाडा में बैठे गोल्डी बराड़ ने स्टैंड बाय पर रखा था कि अगर हत्याकांड में कुछ भी मुश्किल आती है या फिर किसी भी तरह से प्लान फेल होता है तो उसे मनी संभालेगा। जांच में पता चला कि सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के दिन मनी रैया भी घटनास्थल के आसपास ही छिपकर बैठा हुआ था, जिसे कनाडा में बैठे कुख्यात गैंगस्टर गोल्डी ने स्टैंड बाय पर रखा था। बताया जा रहा है कि 29 मई के दिन अगर सिद्धू के कत्ल में कोई रुकावट आती है तो वही संभालता। जाहिर है कि सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में अभी हाल ही में शामिल शूटर को दिल्ली पुलिस और Punjab police की स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किया था। इन नामी शूटरों की गिरफ्तारी नेपाल से हुई थी। इस ऑपरेशन में दिल्ली पुलिस के साथ Punjab police की स्पेशल सेल भी शामिल रही। पुलिस ने गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के कुख्यात शार्प शूटर दीपक मुंडी और कपिल पंडित को गिरफ्तार किया था। पता चला था कि दीपक मुंडी सिद्धू मूसेवाला के मर्डर केस में वांटेड था। इस मामले में पुलिस ने बयान दिया कि मूसेवाला की हत्या के बाद दीपक मुंडी गुजरात के भुज में बाकी शूटर से अलग होकर उसने ठिकाना बदल लिया था। दीपक मुंडी बाकी शूटर्स प्रियव्रत फौजी औरों के साथ भुज गया था, लेकिन स्पेशल सेल की टीम ने दबिश देने से एक दिन पहले भुज के ठिकाने से वो निकल लिया था। बहरहाल अभी भी पुलिस इस केस में लगी हुई है, जहां पहले इनको गिरफ्तार किया गया और अब दो मोस्ट वांटेड गैंगस्टर पकड़े गए हैं और अभी भी पुलिस इस मामले में लगातार छापेमारी कर रही है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।